Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रेल बजट इस साल का आ चुका है। उस रेल बजट में हमारे क्षेत्र के जो परियोजनाएँ हैं उनको कितना बजट आवंटन हुआ है, इस वीडियो में हम उस पर चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, जो हमारे क्षेत्र का सबसे प्रमुख परियोजना है महू अकोला गेज परिवर्तन का कार्य, इस परियोजना को इस बार बम्पर 700 करोड़ रुपए की लागत का बजट आवंटन हुआ है और इतना बजट इसको आवंटन हुआ है, उसके हिसाब से अब इसमें कार्य की प्रगति भी तेज होगी, कार्य की गति भी बढ़ेगी। महू अकोला गेज परिवर्तन कार्य में अभी सनावद से महू के मध्य गेज परिवर्तन हो रहा शेष है एवं अकोला से आकोट तक तो गेज परिवर्तन हो चुका है। आकोट से आमला खुर्द तक अभी डाइवर्टेड रास्ते से नया रास्ता बनाया जाएगा और इसी के साथ ही आमला खुर्द से खंडवा के मध्य भी गेज परिवर्तन परिवर्तन का कार्य किया जा रहा है। वहीं खंडवा से सनावद तक गेज परिवर्तन के कार्य को कंप्लीट कर लिया गया है और जिस हिसाब से ये राशि मिली है 700 करोड़, काफ़ी ज़्यादा लागत है। उस हिसाब से इस जो गेज परिवर्तन कार्य की जो परियोजना है, इस कार्य को अच्छी खासी गति मिलेगी। इसके साथ ही इंदौर व इंदौर के आसपास के परियोजनाओं की बात करें तो इंदौर से जबलपुर जो नई लाइन है वाया बुधनी होके, उसको 514 करोड़ रुपए का बजट आवंटन हुआ है। वहीं बात करें हम दाहोद इंदौर रेल लाइन की, तो इसको 440 करोड़ रुपए का बजट आवंटन हुआ है और छोटा उदयपुर से धार के मध्य जो नई लाइन है उसको 355 करोड़ रुपए का बजट आवंटन हुआ है। इसी के साथ ही दोस्तों, जो इंदौर से उज्जैन के मध्य डबलिंग का कार्य किया जा रहा है, रेल लाइन डबलिंग का, उसको एक सौ पिचासी करोड़ का बजट आवंटन हुआ है, जिसमें से कि बहुत हद तक उज्जैन से देवास तक का कार्य तो पूरा कंप्लीट कर लिया गया है। अब जो मेन कार्य बचा है वो देवास से इंदौर के मध्य ही बचा हुआ है। इसी के साथ ही नीमच से रतलाम के मध्य जो डबलिंग का कार्य चल रहा है उसके लिए भी 400 करोड़ रुपए का बजट आवंटन हुआ है। और नीमच की एक और जो परियोजना है नीमच बड़ी सादड़ी, उसके लिए डेढ़ सौ करोड़ रुपए का बजट आवंटन इस बार बजट में हुआ है। दोस्तों, अगर हम मालवा-निमाड़ के परियोजनाओं की बात करें तो इसमें सर्वाधिक पैसा आ, हमारे महू अकोला गेज परिवर्तन कार्य परियोजना को दिया गया है। महू अकोला गेज परिवर्तन कार्य को बजट अच्छा खासा आवंटन हुआ है। अब देखना यह है कि किस तरीके से यहाँ पर एक्शन लिया जाता है और कैसी यहाँ पे मतलब वर्क प्रोग्रेस रहती है, क्योंकि आ, सुनने में आ रहा है कि 10-12 टनल बनेगी महू से सनावद के मध्य और जो रास्ता है वो भी डाइवर्टेड रहेगा चोरल से महू तक का। तो अब उस पर देखना है कि रेलवे किस तरीके से अपनी सक्रियता निभाता है और आगे जाके इस पर काम करता है। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।